Good morning. I am VIVEK TIWARI from SIRT X department which is a part of SAGE group. आज हम लोग आरजीपीबी में जो क्वेश्चंस आते हैं उनके आंसर्स डिस्कस करेंगे। तो आज का क्वेश्चन है हमारा draw the circuit of Wein bridge, derive the expression for determination of frequency, जो कि मई 2019 में पूछा गया था। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारा Wein bridge है उसका हम यूज़ किसी भी सिग्नल की फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करने के लिए यूज़ करते हैं। ये एक एसी ब्रिज है जो कि 100 हर्ट्ज से लेके 100 किलो हर्ट्ज तक की रेंज की फ्रीक्वेंसी को मेज़र कर सकता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं इसकी जो एक्यूरेसी है 0.1 से लेके 0.5% है। अपार्ट फ्रॉम फ्रीक्वेंसी, मतलब फ्रीक्वेंसी के अलावा ये कैपेसिटेंस मेज़र कर सकता है, हार्मोनिक डिस्टॉर्शन मेज़र कर सकता है और हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर की तरह भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा ये है कि जो हमारा Wein bridge है वो फ्रीक्वेंसी सेंसिटिव डिवाइस है, इसलिए जो भी इसमें सिग्नल दिए जाते हैं अगर उसमें कुछ हार्मोनिक्स होंगे तो हमें प्रॉपर ब्रिज को बैलेंस हम नहीं कर पाएँगे। तो ब्रिज को बैलेंस करने के लिए हम जो भी सिग्नल्स देंगे उन, उनको हम फ़िल्टर भी इसमें हम यूज़ कर सकते हैं, जिससे हमारे पास जो भी हार्मोनिक्स है वो एसी में प्रेजेंट ना रहें, तो हमको ब्रिज को बैलेंस करने में आसानी होगी। यहाँ पर हम सबसे इम्पॉर्टेंट अपना Wein bridge का सर्किट डायग्राम देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फोर आर्म्स हैं, A B, A B, B C, C D, D A, four arms हैं और फोर आर्म्स में रजिस्टर और कैपेसिटर लगे हुए हैं। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो है मैकेनिकल कपलिंग यूज़ की गई है, जो जनरली किसी भी ब्रिज सर्किट में यूज़ नहीं की जा सकती। तो इसका पर्पज़ ये आप देख सकते हैं कि जो मैकेनिकल कपलिंग सर्किट है वो आर टू और आर वन, यहाँ पे लिखा नहीं हुआ है, आर टू और आर वन से कनेक्ट है। तो ये इसलिए लगाया जाता है कि हम दोनों की वैल्यूज़ को सेम रख सकें। मान लीजिए आर टू हंड्रेड ओम है तो आर वन भी हमारा हंड्रेड ओम ही रहे। ऐसा हम इसलिए करते हैं कि जब इसका हम डेरिवेशन देखेंगे, अगर हम इसको सेम कर देते हैं तो हमें कैलकुलेशन करने में आसानी होती है। अगर हम डिफरेंट डिफरेंट लेंगे तो थोड़ा सा हमारा कैलकुलेशन बढ़ जाएगा। हम अलग-अलग भी ले सकते हैं, लेकिन अगर हम सेम लेंगे तो थोड़ा सा हमारे लिए ईजी होगा। नेक्स्ट है, हम इसमें एक नल डिटेक्टर यूज़ करते हैं। नल डिटेक्टर का काम ये है कि ये हमें बताता है कि यहाँ पर कोई करंट फ्लो हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर कोई करंट फ्लो हो रहा है इसका मतलब हमारा ब्रिज बैलेंस नहीं है और तब हम कैलकुलेशंस प्रॉपर नहीं कर सकते। कैलकुलेशन प्रॉपरली करने के लिए ब्रिज को बैलेंस होना चाहिए। तो जब भी हमें नल डिटेक्टर में जीरो दिखता है इसका मतलब ब्रिज हमारा बैलेंस हो गया है। तो उस कंडीशन में हम कैलकुलेशन करते हैं और उसी कंडीशन में हम फ्रिक्वेंसी के बारे में बता सकते हैं। तो यही इसका मेन प्रिंसिपल है। तो जब हमारा ब्रिज बैलेंस हो जाता है तो उस समय वी वन जो है we to के बराबर हो जाता है और हमारा जो वी थ्री है वो we four के बराबर हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो यहाँ का इम्पीडेंस है या हम बोले यहाँ का जो वोल्टेज है और यहाँ का वोल्टेज दोनों बराबर हो जाते हैं, इसलिए इसमें से कोई भी करंट फ्लो नहीं होती। एक और एक्सप्रेशन है जिसका हम यूज़ करते हैं यहाँ पर डिराइव करने के लिए कोई भी चीज़, तो वो है अपोजिट आर्म्स के। जैसे यहाँ पे अपोजिट आर्म्स एक ये है और एक ये है, इनके इम्पीडेंस का मल्टीप्लिकेशन, तो इसको हम जेड वन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं और इसके इम्पीडेंस को हम जेड फोर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और दूसरा अपोजिट आर्म्स एक ये है और एक ये है, तो इसको हम जेड टू से रिप्रेजेंट कर सकते हैं और जेड थ्री। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है जिसका यूज़ करते हैं हम जो भी हमारे वैल्यूज़ आती हैं न्यूमेरिकल वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए। तो इसका सिग्निफिकेंस क्या है कि जब जेड वन जेड टू को मल्टीप्लाई करेंगे जेड टू जेड थ्री से, तो दोनों के जो मल्टीप्लिकेशन होंगे वो आपस में इक्वल होंगे। इसी एक्सप्रेशन का यूज़ करके हम फ्रीक्वेंसी की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। यहाँ पर यही चीज़ डिस्कस की गई है कि बैलेंस कंडीशन में क्या होता है। बैलेंस कंडीशन में हमारा वी वन वी टू के बराबर होता है और वी थ्री वी फोर के बराबर होता है। और जो भी हमारा ब्रिज है वो Z one Z one Z four Z two Z three इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारे पास एक एक्सप्रेशन है जिसको हमने यूज़ किया है फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करने के लिए। तो हम देख सकते हैं ये हमारा जेड वन है, इसके साथ जेड टू मल्टीप्लाई है, फिर जेड थ्री है और जेड फोर। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमें दो चीज़ें मिलेंगी, रियल पार्ट मिलेगा और इमेजनरी पार्ट मिलेगा। रियल पार्ट को इक्वल करेंगे तो हमें ये एक्सप्रेशन मिलेगा। यहाँ पे हम देख सकते हैं R four R three R two R one C one C two. तो यहाँ पे हम unknown resistance, unknown capacitance find out कर सकते हैं इस एक्सप्रेशन की हेल्प से। नेक्स्ट है, अगर हमें फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करना हो तो हम इमेजनरी पार्ट को इक्वल करेंगे जैसा कि यहाँ पर किया गया है। इसको इक्वल करेंगे तो हमें ओमेगा की वैल्यू मिल जाएगी। फिर हमें पता है कि जो ओमेगा की वैल्यू होती है वो टू पाई एफ होती है, उसको हम पुट करेंगे तो हमें F is equal to two pi one upon under root R sorry F is equal to one upon two pi under root R one R two C one C two. तो ये एक्सप्रेशन मिल गया। यहाँ पे R one R two C one C two की वैल्यू रख के हम एफ फाइंड आउट। तो हमने वो जो वहाँ पे मैकेनिकल कपलिंग यूज़ की थी तो हमने देखा था आर वन और are to को हमने बराबर लिया था। तो ऐसा करने से ये आर बाहर आ जाएगा और हमारा कैलकुलेशन थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। तो इसलिए हम इन दोनों को अगर इक्वल रखते हैं तो ये थोड़ा सा हमारे कैलकुलेशन में हेल्प करेगा। तो ये फार्मूला है जिसकी हेल्प से हम किसी भी Wein bridge की हेल्प से किसी भी सिग्नल की फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट कर सकते हैं। Thank you.